हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVedu Tube क्लास में। तो आज हम देखेंगे कि 576 का स्क्वायर रूट कैसे फाइंड करेंगे, square root of 576, 576 का वर्गमूल कैसे निकालेंगे। तो बेसिकली हम इसमें long division method इस्तेमाल करेंगे। तो long division method में क्या होता है कि हम इसको ऐसे राइट करेंगे 5 7 6, राइट साइड से इधर से हम पेयर बनाने शुरू करेंगे। तो यहाँ पर एक पेयर बनेगा और यहाँ पर एक ही डिजिट है तो इधर जीरो बढ़ा के पेयर कंप्लीट कर लेंगे। अब हम देखेंगे जी जो हमारा पहला पेयर है वो किसके स्क्वायर में आता है। अगर आप देखोगे तो वन का स्क्वायर वन, टू का स्क्वायर फोर, थ्री का स्क्वायर नाइन, ये ज्यादा हो जा रहा है तो हम इसको लेंगे। ये जो फोर होगा इसको पहले टर्म के नीचे राइट किया जाएगा जीरो फोर। ये जो टू है इसको डिवाइजर में राइट किया जाएगा यहाँ पर, और वही चीज हम क्वाशिएंट में भी राइट करेंगे और फिर क्वाशिएंट वाले को यहाँ पर ला करके ऐड कर लेंगे। अब क्या होगा, टू प्लस टू फोर हो जाएगा, यहाँ पर एक डिजिट लिखने की जगह छोड़ देंगे, फाइव माइनस फोर करेंगे वन हो जाएगा। अगला पेयर ऐसे राइट कर लेंगे सेवेंटी सिक्स, ये हो गया वन सेवेंटी सिक्स। अब फोर के यहाँ पर हम वही नंबर लिखेंगे और उसी नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे कि या तो 176 के इक्वल आ जाए या तो इसके लेस आ जाए। तो हम यहाँ पर फोर को रखेंगे और फोर से मल्टीप्लाई करके चेक करेंगे। फोर फोर जा सिक्सटीन वन कैरी, फोर फोर जा सिक्सटीन वन सेवेंटी सिक्स। तो अगर हम यहाँ पर फोर रखते हैं, क्वोशेंट में भी फोर राइट करके मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें मिल जाएगा वन सेवेंटी सिक्स और रिमाइंडर मिल जाएगा जीरो। जिस स्टेप में रिमाइंडर जीरो हो जाता है उस स्टेप में क्वोशेंट हमारा क्या होता है, आंसर होता है। तो इस प्रकार से जो स्क्वायर रूट होगा 576 का वो हो जाएगा 24। 576 का वर्गमूल कितना होगा, 24। तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि video आपको कैसा लगा। video अगर जरा भी पसंद आया है तो video को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले video में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।